अमित शाह से सरकारें नहीं गिराते, माने कि गिराने चले हैं ये।
जेल जाएंगे।
अरे पहले आप, पहले अपना तो औकात देखो।
इसको पत्रकार मानते हैं क्या आप, ये लफंगा को?
ये बीजेपी आरएसएस का एजेंट है। एक हाथ में माइक थाम लिए तो पत्रकार हो गए, समझे? ये तो एजेंट है, इन पर एफआईआर लॉज भी है।
जिनके खुद के घर शीशे को हो वो दूसरे के घर में पत्थर नहीं मारते, ये कहावत manish kashyap पर सटीक बैठती है। manish kashyap खुद को बिहार का सबसे बड़ा पत्रकार मानता है और बिहार का रहनुमा और बिहार का वजीर आजम खुद को समझता है। manish kashyap के इतिहास की बात कर ली जाए तो उसके खुद दामन पर दाग है। कुल manish kashyap पर सात मामले दर्ज हैं और तमिलनाडु प्रकरण में जिस प्रकार से manish kashyap नफरत फैलाना चाह रहा था, लेकिन समय रहते वर्तमान सरकार ने उसके नफरत पे कहीं ना कहीं जो तमाम जो घटना है उसका खुलासा कर दिया गया और इस पूरे मामले पे manish kashyap पर आर्थिक अपराध इकाई की ओर से तीन एफआईआर दर्ज किया गया। उसके बाद manish kashyap लगातार tejashwi yadav पर हमलावर है और कहने वाले लोग ये भी कहते हैं कि manish kashyap आरएसएस और बीजेपी का एजेंट है और उसी के इशारे पे ये तमाम साजिश रची गई थी और इस पूरे जो वीडियो को जारी किया गया था manish kashyap की ओर से, वो तमाम वीडियो जो था वो फर्जी था। तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ अनिल साधु जी हैं, राजद से ताल्लुक रखते हैं, वरीय नेता हैं, तमाम चीजों को समझेंगे। अनिल साधु जी, बीजेपी जो चौबीस पच्चीस में चुनाव है और जब जब चुनाव आता है तो बीजेपी साजिश करने लगती है। इस बार भी जो साजिश किया गया था कि तमिलनाडु प्रकरण में नफरत फैलाया जाए, लेकिन आपकी जो सरकार है उन्होंने तमाम फर्जी वीडियो का खुलासा कर दिया। बिहार से अधिकारी गए तमिलनाडु, तमाम चीजों की जांच हुई, लेकिन पाया गया कि बीजेपी और आरएसएस का किया कराया था जो आप लोग आरोप लगा रहे हैं। और उसके बाद ये जो खुद को बिहार का सबसे बड़ा पत्रकार कहता है manish kashyap, उन्होंने tejashwi yadav को कहा कि नौवां फेल है, ये बिहार क्या चलाएगा, ये खुद मेरे जेल जाने से पहले जेल जाएगा। बताइए, आपके नेता के बारे में ऐसे बोल रहे हैं लोग,
देखिए, जो सोशल मीडिया पर जो पत्रकार का जिस तरह वीडियो चला वो वीडियो गलत था, और जो पत्रकार जो वीडियो वायरल किए वो आरएसएस और बीजेपी का,
इसको पत्रकार मानते हैं क्या आप, ये लफंगा को?
नहीं नहीं सुना जाए ना, ये बीजेपी आरएसएस का एजेंट है। आपने देखा होगा कुछ साल पूर्व बिहार के मुख्यमंत्री आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हुआ करते थे। उस समय भी बीजेपी के लोगों ने रथ चलाया था आडवाणी जी के नेतृत्व में, और आदरणीय लालू जी ने उन्हें रोकने का काम किया कि भाईचारा, आपसी भाईचारा में कोई कलह ना उतरे, कोई कलह ना हो। उसी तरह आज तेजस्वी यादव जी ने दिखला दिया कि कोई वीडियो गलत चलाकर दो राज्यों का आपसी जो भाईचारा है वो कभी हम टूटने नहीं देंगे। आज जो पत्रकार चैलेंज कर रहे हैं,
तो बोला है आपके नेता को, बोला है नौवां फेल है हम पढ़ा देवेंगे, हम तो इंजीनियरिंग किए हुए हैं और तेजस्वी यादव नौवां पढ़ा हुआ है, वो का पढ़ बिहार चलाएगा।
जो मेढक, जो मेढक होता है ना, कुआँ से बाहर, कुआँ के अंदर रहता है ना तो लगता है कि यही इतना दुनिया है, और जब ऊपर आता है तो उसको लगता है कि बाप इतना बड़ा दुनिया है। वही हाल इनका है, समझे। ये तो एजेंट है, इन पर एफ I R lodge भी है, कई एफ I R lodge है ये, इसलिए इस सबको हम लोग ज़्यादा भाव नहीं देते हैं। जो बोलना है बोले, जनता बिहार की जनता मालिक है और तेजस्वी यादव जी के साथ बिहार की जनता है।
नहीं तो बोलने का तो कोई भी कुछ भी बोल सकता है, लेकिन बिहार के डिप्टी सीएम है, तमाम जिस प्रकार से चीजों को बिगाड़ने का काम किया जा रहा था, एफआईआर दर्ज किया गया, बिहार सरकार के तमाम जो जांच एजेंसी है, जांच टीम जो है वो गई, तमाम चीजों का खुलासा हुआ। लेकिन आखिर manish kashyap के सह पे जिस प्रकार से आप लोग बता रहे हैं आरएसएस का हाथ है, वो बोल रहा है 180 दिन में सरकार गिरा देंगे। तेजस्वी यादव का क्या औकात है, चारा घोटाला मामले में उनके पिताजी जेल में रहे, मामला दर्ज हुआ, कहीं ना कहीं बिहार को बर्बाद करने का काम किया, रोजगार नहीं मिला, तो आपके नेता को तो नीचे गिरा रहा है ना ये आदमी।
मनीष, manish kashyap से जरा पूछिए ना कि आज भी नहीं नहीं manish kashyap जो आरोप लगाए हैं उनसे पूछिए ना कि तमिलनाडु का प्रदेश के बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष पे एफ I R lodge क्यों हुआ, क्यों हुआ?
आप लोग बैकफुट पर दिख रहे हैं।
manish kashyap क्यों नहीं पड़ोसी राज्य के मुख्यमंत्री योगी जी पर लगा रहे हैं जिन पर सैकड़ों केस है? manish kashyap क्यों नहीं अमित शाह के बेटे पर सीबीआई जांच की मांग करते हैं? ये क्या लोग बोलेंगे? ये, ये लोग एक हाथ में माइक थाम लिए तो पत्रकार हो गए। आज हमारा एक बिहार का भी एक सोशल मीडिया का पत्रकार तमिलनाडु में लगभग एक सप्ताह से वहां रह रहे हैं।
ग्राउंड लेवल पर उनका रिपोर्टिंग आ रही है। वहाँ का जो डीजीपी है तमिलनाडु का, वो बिहार का रहने वाले हैं, खासकर पटना जिला के मसूरी से मसूरी के रहने वाले हैं डीजीपी, हिंदी प्रादेशिक क्षेत्र के हैं। वहाँ का एसपी खुद हिंदी बोल रहा है। हाँ, और manish kashyap और बीजेपी का काम ही है, बीजेपी का, का संघ परिवार का काम है कि तो दो हजार जो चौबीस और पच्चीस जो चुनाव हो, हो, होने वाले हैं बिहार में, उसी के मद्देनजर देखते हुए अभी देखिए ना बी, बीजेपी के लोग, अभी बीजेपी के लोग और संघ परिवार के लोग अभी विपक्ष को जो परेशान कर रहा है, सुन लीजिए, विपक्ष को, विपक्ष को जो परेशान कर रहा है, एक म-, हमारे नेता की धर्म पत्नी गर्भवती महिला है, उनको किस तरह का बे-, अपमान करने का काम किया।
एक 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 सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, आप सुन लीजिए। हाँ,
बिहार की जनता इस बार, इस बार में संघ परिवार को औकात दिखला देगी।
तो आपका, आपका जो आरएसएस को क्या आप दिखलाइएगा वो तो समय बताएगा, लेकिन manish kashyap बोला है 2025 में मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे, तेजस्वी यादव को जेल भेजवाएंगे। डायरेक्ट जवाब दीजिएगा, घुमाइएगा नहीं हमको।
हाँ, ये ठेका लिए हुए हैं बिहार की जनता इन्हीं ना ना, अरे छोड़िए ना, यही ठेका लिए हुए हैं कि आ, सत्ता में नहीं आने देंगे।
फिर आप बोल रहे हैं आपका भी इलाज कर देवेगा,
हाँ, पर अरे पहले आप, पहले अपना तो औकात देखो।
तो औकात ले, औकात लेवल है,
हाँ, पहले अपना तो कोई औकात देख ले कि हम सत्ता में नहीं, नहीं आने देंगे। यही पे बिहार की जनता को लग रहा है कि ये कर लिए हैं, हाँ सरकार गिरा देंगे।
सरकार गिराने का बात बोल रहा है, जेल का जेल भेजवा देंगे, हमरा जेल जाए से पहले तेजस्वी जेल जाएंगे।
हाँ, अमित शाह से सरकारें नहीं गिराते, माने कि गिराने चले हैं ये, ये हाँ, ये सब छोड़िए, इस सब का नामों और छोड़िए ना, सीएम बनेगा, प्रधानमंत्री बने ना भाई, जाके प्रधानमंत्री बन जाए।
manish kashyap ओकर माई बोल रही है सीएम बनेंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे, माता जी बोल रही है उसके, माता जी उनकी बोल रही है।
सीएम का यहाँ वैकेंसी और है ही नहीं, यहाँ के, यहाँ तो बुक हो गया तेजस्वी यादव जी के लिए।
आपको नहीं लगता ये जो फर्जी है ठग और बिहार ये औकात से ज्यादा बोल रहा है कुछ, इसका इलाज जरूर
अरे क्या बोला है, अब छोड़िए ना, बिहार के प-, प्रशासन उन-, संज्ञान लिया है। ये हमारे ने, ये हमारे नेता को धमकी, धमकी देगा लोग।
तो पकड़ा रहे हैं क्या नहीं? दे तो दिया, आप दोबारा देगा
हाँ, अच्छा, बिहार की जनता, आ, समय आने दीजिए, सब
तो पकड़ा पकड़ का नहीं रहा, आपकी सरकार पकड़ का नहीं रही आपकी।
प्रशासन उस पर लगा हुआ, ऐसे थोड़े है। हाँ, नीतीश कुमार और तेजस्वी जी ना किसी को फंसाते हैं ना किसी को बचाते हैं, है ना।
सीधे तौर पे अनिल साधु जी थे, इन्होंने कहा कि जिस प्रकार से तमाम जो मामला हुआ है तमिलनाडु प्रकरण में, जिस प्रकार से फर्जी वीडियो जारी करके जो माहौल को बिगाड़ने का काम manish kashyap कर रहा था, तमाम चीजों पे पर्दा उठाने का काम बिहार सरकार के तमाम जो, जो जांच अधिकारी थे वो गए और तमाम मामले का खुलासा हुआ। इस पूरे घटनाक्रम में 3 एफआईआर manish kashyap पर दर्ज किया गया और इस पूरे खेल में मास्टरमाइंड आरएसएस था जो manish kashyap को एजेंट के तौर पे बिहार की स्थिति को बिगाड़ने का काम करना चाह रहा था, लेकिन समय रहते मामले का खुलासा हो गया, तीन एफआईआर दर्ज किया गया और इन्होंने दावा किया है कि जल्द ही manish kashyap की गिरफ्तारी होगी और जो manish kashyap tejashwi yadav पर हमलावर है उसके बयान देने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बिहार की जनता तेजस्वी यादव के साथ है। रोहित, Natraj News, पटना।